हेलो एविडिवन मैं राजी मैं तो एलेक्ट्रो फीचर से ही आज हमारे पास में एक सेमसंग का 43 इंच 4K टीवी आया है जिसका मोडल आप देख रहे होंगे 43NU जिसके अंदर डबल चैनल का पैनल होता है लोजिक मदरबोर्ड में ही होता है जो हम आपको दिखाना चाहेंगे और वह पैनल आजकल और डेटेट हो गया और मिलता नहीं है यह आप देख रहे होंगे मदरबोर्ड से 96 पिन का दो फ्लैप होते हैं दोनों फ्लैप पैनल में ज लगाएंगे भी तो इसके अंदर कुछ मोडिफीकेशन होता है जो अभी तक नहीं आया था उसका मोडिफीकेशन हमें निकाला है इसमें हम और नरी पैनल फिट करके दिखाएंगे यह हम देख रहे होंगे बी ओई का पैनल लगा है मैंने इसमों फोर के जो और नरी पैनल होता है कि यह लोजिक लग गया इसके अंदर आता जो अलगी में क्योंकि एल्वीडियस के लिए इसमें जैक नहीं है तो इस जैक से हम LVDS का पेर निकालेंगे तो उसके लिए converter आता है यह लगाना ज़रूरी है इस converter से ही convert नहीं होगा board में भी editing है वो हम बताएंगे आपका भी इसी वीडियो में आगे वीडियो पूरा देखिएगा यह आप देख रहे होंगे main system के just नीचे आर 845 के को shift करना है आर 844 पे यह register जस्ट नीचे लगाना है जैसे कि अब यह हम करेंगे करेंगे कि अब करेंगे कि अब करेंगे कि अब करेंगे कि यह पहला रजिस्टेंट्स रजिस्टर शिफ्ट हो गया दूसरा यहां देख रहे होंगे अब आर 1206 यहां पर 10 के आइड करना है 10 के register आइड करना है आर 1206 जो मैं description में दे दूंगा आपको location number और दें रजिस्टेंट वैल्यू तो आपको ज्यादा क्लियर फिकेशन मिल जाएगा क्यां आर पना हैं इंडा यहां सक्ट हैं विर वागऑ mom यहां आप देखने हम गई है यह एक फ्यूजेबल रेजिस्टर है इस रेजिस्टर को दूसरी तरफ सुप्ट करना है यह पैनल एडिये जो पहला पैनल लगा हुआ था उसके अंदर जो लोजिक बोर्ड बना हुआ है इसका डाटा फीड़ेट है तो अब इसकी कोई ज़रूरत है तो हम सबसे पहले इसको रिमूव कर देंगे पहला पहला जो फ्लाइब है उसके पास में यह खाली जगह यहां पर जी रोम का रेजिस्टर आइड करना है यहां तो यहां पर कोई फ्यूजेबल कुछ लगा दीजे या जंपर भी लगा सकते हैं अब इसको थोड़ा सा क्लीन करेंगे दें टेस्ट करेंगे कि अब दोस्तों इसी तरह से किसी भी सैमसंग टीवी में आपको पैनल लगाने में तकलीफ हो रही है दिक्कत हो रही है तो आप कमेंट में बोलिए हम उस पर भी रिसर्च करके वीडियो बनाएंगे देन हमारा काम जैपूर में है टीवियों का टीवी में आप किसी भी तरह का सोल्यूशन चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको नम्मर मिल जाएगा देन टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा उस पर हमारे जितने भी मैकैनिक है अमारा लगबग दस पंद्र देख सकते हैं कि जो जो हमने फोल्ट अभी तक निकाला है वो सब कुछ उसमें डाला हुआ है थैंक्यू दन्यवाद